जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है झिलमिल और आज का हमारा sociology का टॉपिक है बायोग्राफीज इन सोशल research. आज की वीडियो में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे कि किस तरह से BIOGRAPHY की मदद से हम लोग सोशल लाइफ को जान सकते हैं। आज का हमारा मेंस का सवाल है, in what ways biographies could be used to study social life, explain in about 150 words. तो यहाँ पे वर्ड लिमिट दिया गया है 150 वर्ड्स, तो 150 वर्ड्स के अंदर हमको इसका आंसर लिखना है। तो सबसे पहले हम इंट्रोडक्शन में लिखेंगे कि बायोग्राफिक research कौन से टाइप ऑफ सोशल research में आता है। तो आंसर is qualitative research में। जैसे कि हमने पढ़ा था कि दो तरह के रिसर्च मेथड्स होते हैं, क्वांटिटेटिव एंड क्वालिटेटिव। तो यहाँ पे जो बायोग्राफिक research वर्क है वो आता है सेकंड वन यानी क्वालिटेटिव research इंक्वायरी के प्रोसेस में। ये सबसे पहला क्वेश्चन, सबसे पहला पॉइंट जो है आपको लिखना है। It is the study of an individual which is narrated before the researcher or documented in archival materials. For example, मैं एक रिसर्चर हूँ और मेरे को रानी लक्ष्मीबाई की, अ, कहानी लिखनी है, डॉक्यूमेंट करनी है। तो अगर मैं रानी लक्ष्मीबाई के ऊपर एक उनके सारे डॉक्यूमेंट्स, कहाँ उनका जन्म हुआ था, क्या उन्होंने किए थे, कैसे उन्होंने संघर्ष किया था, वो सब अगर पेन डाउन करूँ तो it will be written as a biography of Rani Lakshmibai. यहाँ पे मैं लिख रही हूँ, रानी लक्ष्मीबाई स्वयं आके नहीं लिख रहे, मैं लिख रही हूँ यहाँ पे, तो it will be termed as biography. कुछ दिनों पहले मैंने ये प्रियंका चोपड़ा जोनस मैम की ये ऑटोबायोग्राफी थी अनफिनिश, जो कि बहुत ही क्लासी और सोफिस्टिकेटेड है, वो पढ़ा था एंड काफ़ी अच्छा कुछ उन्होंने लिखा है इसमें। तो अगर आप लोग को टाइम मिले तो ये ज़रूर देखिएगा। So according to Denzin, biographical method is the study of collection of document which describes the departure points in an individual's life. तो बायोग्राफिकल मेथड क्या है? आज मैं उठी, ब्रश किया, चाय पिया और सो गई। This is not, ये BIOGRAPHY लिखने का कंटेंट नहीं है। अगर आपने कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी काम किया जिससे सोसाइटी को इम्पैक्ट होता है, सोसाइटी इन्फ्लुएंस होती है, या आप कहीं के कोई इन्फ्लुएंशियल पर्सन हो, तो आपकी BIOGRAPHY लिखी जाएगी। अगर आप एक एवरेज, अ, मतलब कुछ भी नहीं, जैसे कि रोज़मर्रा की ज़िंदगी है, खाया पिया सोया, कुछ नहीं किया, तो आपके ऊपर BIOGRAPHY नहीं लिखा जाएगा। अगर आपने कुछ एक्स्ट्रा, कुछ एक्स फैक्टर है आप में, आपने कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी किया है, अ, ताकि आप स्पॉटलाइट में आ सको, तब आपके ऊपर BIOGRAPHY लिखा जाएगा उस इवेंट को दर्शा के कि क्या किया है आपने, क्या माइलस्टोन स्टोन जो है वो आपने अचीव किया है। Just a second. For example Albert Einstein की BIOGRAPHY और ये प्रियंका जोनस मैम की जो है, उन्होंने खुद स्वयं से अपनी कहानी, अपने संघर्ष के बारे में, अपनी सक्सेस के बारे में लिखा and this is termed as autobiography. जब कोई इंसान, कोई सक्सेसफुल पर्सनालिटी वो अपनी कहानी को खुद स्वयं, अ, लिखता है, that is termed as autobiography.
Denzin has identified different types of biographical studies that may be rooted in various disciplines. तो डेंजिन ने बायोग्राफिकल स्टडीज़ को चार तरीके में डिवाइड किया है। पहला है बायोग्राफिकल स्टडी जो कि नॉर्मल बायोग्राफिकल स्टडी है। फॉर एग्जांपल मैं एक रिसर्चर हूँ और मेरे को किसी फेमस पर्सनालिटी के बारे में लिखना है, तो whatever documents I can pen down. For example मुझे रानी लक्ष्मीबाई के बारे में लिखना है तो मैं लाइब्रेरीज़ में जाऊंगी, उनके बारे में जो भी जर्नल्स वगैरह पब्लिश हुई है वो सबको कंपाइल करूंगी और एक बुक टाइप का लिखूंगी and that would be termed as biography of Rani Lakshmibai. Again autobiography, जब एक इंसान स्वयं अपनी BIOGRAPHY को लिखता है, जैसे कि हमने प्रियंका चोपड़ा मैम के बारे में देखा है कि या फिर कोई सेलिब्रिटी हो, उनको वो अपने लेट पीरियड में जब वो पूरी तरह से सक्सेसफुल हो चुके होते हैं, वो अपनी अप्स एंड डाउन्स के बारे में लिखते हैं। ऐश्वर्या राय ने भी अपनी BIOGRAPHY लिखी है, I think मैंने वो पढ़ा नहीं है बट मैंने देखा है कि लिखी है उन्होंने। तो इस तरह से बेसिकली सेलिब्रिटीज़ हो गए या फिर पॉलिटिशियंस हो गए जो कि सक्सेसफुल है, और तो वो अपनी BIOGRAPHY स्वयं लिखते हैं and that is termed as autobiography. उसके बाद तीसरा मेथड होता है लाइफ हिस्ट्री। लाइफ हिस्ट्री क्या होता है कि it captures the life story of an individual's life in his her words. मान लीजिए किसी सेलिब्रिटी का ही एग्जाम्पल लेते हैं, किसी सेलिब्रिटी के बारे में उनकी lifestyle, for example Sushant Singh Rajput, late Sushant Singh Rajput के uh, किस तरह से वो टीवी इंडस्ट्री से मूवी इंडस्ट्री में आए थे। उन्होंने बहुत सारे इंटरव्यूज़ में अपने बारे में बताया था कि किस तरह से कहाँ से वो इंजीनियरिंग किया था, उसके बाद टीवी इंडस्ट्री में आए थे, उसके बाद मूवी इंडस्ट्री में आए थे। तो जहाँ जहाँ इंटरव्यूज़ में पब्लिश हुए थे, मैगजीन्स में पब्लिश हुए थे, वो सब कुछ रिसर्चर जो है वो एक जगह पे कंपाइल करते हैं और लिखते हैं, उनकी पूरी लाइफ हिस्ट्री लिखा जाता है और उसके ऊपर बायोपिक भी बनती है। कभी ना कभी सुशांत सिंह के ऊपर भी बायोपिक बनेगी, फ्यूचर में हम लोग को देखने को मिलेगा। तो this is called life history. Again oral history, ये इनफॉर्मल अप्रोच होता है जहाँ पे अगर किसी सेलिब्रिटी को आप पूछते हो, आप उसको आ, उसका ये जो लाइफ हिस्ट्री है, आप लाइफ हिस्ट्री में आप क्या करते हो डायरेक्टली, ये मान लीजिए ये एक सेलिब्रिटी है, ठीक है, जो कि तो आप लाइफ हिस्ट्री अगर आपको लेना है तो आप उनका इंटरव्यू लोगे या फिर उनके पीए का इंटरव्यू लोगे और जो जो वो बोलेंगे वो लिखोगे और उन सबको कंपाइल करोगे। कई कई लाइफ हिस्ट्री जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं वो बाकी सारे रिसोर्स मैगजीन से भी कंपाइल करते हैं। बेसिकली ये एक BIOGRAPHY का ही एक सब पार्ट है। Again oral history, oral as the name suggest कि ओरली अगर किसी ने कोई इंटरव्यू दिया हो तो उसको ही आप रिटर्न में ट्रांसक्रिप्ट करोगे और उसी को आप कंपाइल करके लिखोगे। तो बेसिकली ये दोनों जो है ऑलमोस्ट सिमिलर ही है।
सो BIOGRAPHY किस तरह से सोसाइटी में मदद करती है? For example biography of Akbar. आप लोगों ने अगर BIOGRAPHY ऑफ अकबर पढ़ा है तो उससे आपको पता चलेगा कि जजिया टैक्स उस टाइम पे क्या था, जजिया टैक्स क्या था। उसके बाद अकबर के हिंदू रूलर्स के साथ किस तरह के you know connections थे, वो हर रिलीजन को किस तरह से प्रमोट करते थे, रिस्पेक्ट करते थे, उनके टाइम पे लॉज किस तरह से थे। तो अगर आप अकबर की BIOGRAPHY पढ़ोगे तो आपको पूरी मिडाइवल एरा की एक ग्लिम्स ही देखने को मिलेगा। तो मिडाइवल एरा की ग्लिम्स अगर आपको देखने को मिलेगा तो इससे सोसाइटी में, करंट सोसाइटी में बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट या रेफरेंस के तौर पे लिया जा सकता है। Same goes with Hyder Ali. Hyder Ali जैसे कि आपको पता है कि वो जो थे हॉर्समैन थे उडिया डायनेस्टी में। हैदर अली जो थे वो उडिया डायनेस्टी में एक हॉर्समैन थे, लेकिन उन्होंने उडिया डायनेस्टी को मतलब पूरे मैसूर सुल्तानत को पूरी तरह से बहुत ज़्यादा आगे बढ़ाया था, बहुत सारी लड़ाई लड़ी। उनके बाद जो है आ, उनके बेटे टीपू सुल्तान ने भी बहुत ज़्यादा लड़ाई लड़ी। तो हमें टीपू सुल्तान और हैदर अली की BIOGRAPHY से देखने को मिलता है कि वुडिया डायनेस्टी उस दौरान कितनी वीक थे, तो इतना उनमें इन्फ्लुएंशियल नहीं था, और किस तरह से एक हॉर्समैन का बेटा होके भी उन्होंने इतना एक साम्राज्य चलाने की उनमें हिम्मत थी। तो इस तरह की एक मोटिवेशनल अप्रोच भी देखने को मिलता है हमको BIOGRAPHY से। Same goes with Rani Lakshmibai. तो रानी लक्ष्मीबाई के अगर हम लोग देखें, अगर वुमेन पे हम हम लोग देखते हैं कि वायलेशन होता है, डोमेस्टिक अब्यूज़ होता है, तो हम बोलते हैं कि आप झांसी की रानी जैसे क्यों नहीं बनते हो, बनो उनकी तरह और अपने हक के लिए लड़ो। तो रानी लक्ष्मीबाई की BIOGRAPHY भी एक बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंशियल और मोटिवेशनल का काम करती है टुवर्ड्स the women. Biography जो है वो इगैलिटेरियन अप्रोच का होता है, मतलब वो इक्वालिटी को प्रमोट करता है। जैसे कि ट्रू मीनिंग ऑफ फेमिनिज्म क्या है? ट्रू मीनिंग ऑफ फेमिनिज्म है कि जेंडर इक्वालिटी को प्रमोट करना। BIOGRAPHY से हमको इक्वालिटी के बारे में जानने को मिलता है। So biography is a strong source of data in feminist qualitative research. जो फेमिनिस्ट होते हैं, जो ट्रू फेमिनिस्ट होते हैं, I am not talking about the pseudo feminist जो कि बोलते हैं कि ड्रिंक करने से या फिर पार्टी करने से आप फेमिनिस्ट होते हो, they are not true feminist. Feminist का असली मतलब होता है इक्वालिटी। तो जो फेमिनिस्ट होता है, सो बायोग्राफिकल research जो है वो फेमिनिस्ट क्वालिटेटिव डेटा में भी काफ़ी ज़्यादा सहायक है, क्योंकि वो भी बायोग्राफिक research भी एक इगैलिटेरियन अप्रोच यानी इक्वालिटी को प्रमोट करता है।
Both classical and interpretive bio, uh, biography can unfold critical movements of life, even in women's life that can interpret women's struggle for justice and equality in the society. जैसे कि मैंने रानी लक्ष्मीबाई के बारे में बताया कि BIOGRAPHY जो है, रानी लक्ष्मीबाई की BIOGRAPHY देख के बहुत सारी वुमेन्स जो है वो अपने आप को डिफेंड करना सीखेंगी, अपनी हक के लिए लड़ना सीखेगी, तो उनकी BIOGRAPHY एक तरह से इक्वालिटी को प्रमोट करती है। सो, यहाँ पे एक और एग्जाम्पल है लीलावती's डॉटर, जो कि एक बुक है जो वुमेन साइंटिस्ट ऑफ इंडिया है, उनके ऊपर एक बुक लिखा गया है, एक BIOGRAPHY है of the women scientist of India. तो यहाँ पे किस तरह से जो वुमेन है वो अपने साइंटिस्ट जो है, वुमेन साइंटिस्ट जो है वो किस तरह से सक्सेसफुल हो रही, मेन के साथ कंधे से कंधा मिला के इन्वेंशंस बना रही है, नासा में काम कर रही है। तो ये जो लीलावती's डॉटर है ये तो I recommend कि आप लोग देखो एक बार, ताकि इस तरह की बायोग्राफीज़ जो है वो एक तरह से फेमिनिज्म को प्रमोट करती है। अगर हमको ट्रू मीनिंग ऑफ फेमिनिज्म जानना है तो इस तरह की बुक्स बहुत ज़्यादा जानती है, ना कि आप इंस्टाग्राम पे जो फेक सोशल इन्फ्लुएंसर है उनको फॉलो कीजिए। इंस्टेड ऑफ देम आप इस तरह की बुक्स को फॉलो कीजिए जिससे आपको ट्रू मीनिंग ऑफ फेमिनिज्म जो है वो पता चलेगा। तो ये है हमारे वीडियो का एंड। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलेंगे कुछ नए लेक्चर्स के साथ। Thank you.